Hello everyone, welcome back to this amazing channel called Competition Wallah। मैं हूं आप लोगों का दोस्त डॉक्टर विपिन कुमार शर्मा और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही बेहतरीन सीरीज जो कि ना आपको सिर्फ मदद करेगी अपने कंसेप्ट्स को बेहतर तरीके से रिकैपिचुलाइज करने में, बल्कि आप एक चैप्टर को रिवाइज कर पा रहे होंगे सिर्फ आधे से एक घंटे में। यानी अगर अभी तक आपने कोई भी फुल लेंथ लेक्चर देखा है या फिर आपने अगर एक बार एनसीईआरटी को पढ़ लिया है, then this lecture is going to be a cake walk for you, as well as इस तरीके की जो Mind Map सीरीज है ये आप लोगों के लिए एक वरदान साबित होने वाली है। अपने चैप्टर को आप कंसोलिडेट कर पाएंगे, एक कंसाइज फॉर्मेट में पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे, रिव्यू कर पाएंगे और आपका इतना टाइम बचेगा कि उस टाइम को बचा करके आप प्रैक्टिस पर ज्यादा जोर दे पाएंगे and ultimately you can score good in the examination. Students के साथ एक ये प्रॉब्लम होती है कि उन्हें पता नहीं लगता कि यार रिवीजन का राइट सोर्स क्या है। अगर आप लोग अपनी तैयारी बेहतर तरीके से कर रहे हैं then these lectures, the lectures of mind map series which are made by the top faculties of PW, आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतरीन होने वाले हैं। आप लोग इन लेक्चर्स को एंजॉय करिएगा, इन लेक्चर्स को पसंद करिएगा और यहां से लिए गए क्रक्स को एक बार अपने दिमाग में बैठाइएगा भी, तभी जाके आप इसका आउटपुट ले पाएंगे। एंड बहुत ही जल्दी हम यहां पर इस चैप्टर को कवर करने वाले हैं। आज एक चैप्टर जो कि बेस बनाता है, फाउंडेशन बनाता है पूरी डाइवर्सिटी यूनिट का, जिसका नाम है द LIVING world, उसे आज हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं, उसके सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे खास पॉइंट्स को रिव्यू करने वाले हैं। And this is going to be a very fine lecture. शुरू करते हैं हमारे चैप्टर LIVING world को। अगर आप नॉर्मली देखें अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी ये जो चैप्टर है ये चार भागों में तोड़ा गया है। सबसे पहला भाग जो है वो है the differences between living organisms and non living things, है ना। यानी यहां पर हम लोग एक क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं कि what is living, आखिर लिविंग होता क्या है, आखिर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में ऐसी कौन सी चीजें होती हैं जो उन्हें नॉन लिविंग चीजों से अलग बनाती हैं। सेकंड जो हमारा पार्ट है उसमें हम लोग बात करते हैं अबाउट बायोडाइवर्सिटी। हम लोग ये जानते हैं कि हमारे आसपास कौन से ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं, कितने ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट हैं और उन ऑर्गेनिजम्स के साथ हमारा रिलेशन क्या है, ये हम बायोडाइवर्सिटी के अंदर जानेंगे। थर्ड जो हमारा सब टॉपिक है वहां पर हम लोग बात करते हैं टेक्सोनॉमिक हायरार्की की। यानी हम यहां पर टेक्सोनॉमी के बारे में पढ़ते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि भाई अगर आपको कोई नया प्लांट मिला है या आपको कोई नया एनिमल मिला है या आपको कोई नया माइक्रोब मिला है तो आप उसे किस हिसाब से क्लासिफाई करोगे इनटू वैरायटी ऑफ categories.
तो वो अलग अलग categories कौन सी हैं, ये हम टैक्सोनॉमिक हायरार्की में पढ़ते हैं। एंड चौथा और सबसे खास जो हमारा टॉपिक है, इसे हम कहते हैं टैक्सोनॉमिक एड्स। अगर आप टैक्सोनॉमी को बहुत बेहतर तरीके से समझना चाहते हो तो कौन से वो एड्स हैं, कौन से वो टूल्स हैं जिनकी आपको जरूरत पड़ेगी। ये चारों के चारों टॉपिक आज सिर्फ चार पन्नों के अंदर आप लोगों को रिवाइज करा दूंगा। एनसीईआरटी का एक भी इंपॉर्टेंट पॉइंट छूटेगा नहीं और आप लेक्चर देख के बोलोगे वाह सर मजा आ गया। एंड I want कि अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो भाई विपू भैया ओपी हो जाए एक बार नीचे इन द कमेंट सेक्शन, है ना। फटाफट से इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं and let's talk about all the important things of the topic what is living. Living organisms में ऐसी क्या चीजें हैं जो उन्हें एक्चुअल में LIVING बनाती हैं। सबसे पहले आपको दो चीजें बता देना चाहता हूं। पहली चीज the definition of characteristic feature and second thing is the definition of defining feature. Students को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है अगर मैं आपको एक क्वेश्चन अभी पूछूं कि मेटाबॉलिज्म क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, तो आप ठीक से नहीं बता पाएंगे। अगर मैं आपको बोलूं क्या मेटाबॉलिज्म लिविंग ऑर्गेनिज्म का डिफाइनिंग फीचर है, तो आप और कंफ्यूज हो जाएंगे। इस कंफ्यूजन की लेयर को हटा देते हैं और बात करते हैं इन दोनों चीजों के बारे में। कैरेक्टरिस्टिक फीचर मतलब हर वो कैरेक्टर जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट है। क्या लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो करते हैं? बिल्कुल। मैं पैदा हुआ था इतना सा था, अब इतना बड़ा हूं, क्या मैं ग्रो कर गया? यस। इसका मतलब ग्रोथ मेरा कैरेक्टर है, बिल्कुल सही बात है। क्या लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते हैं? यस। अगर एक भी आपने ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करता हुआ देखा है तो जाहिर सी बात है आप इस बात को मानोगे। आ, क्या आपने कभी रोज की डाली नहीं काटी और उसे जमीन में नहीं उगाया? आप बिल्कुल देखोगे कि एक नया रोज प्लांट बन चुका है, है ना। आपने कभी ना कभी स्टेटस जरूर लगाया होगा, प्लीज कॉन्ग्रेचुलेट मी, मैं मामा बन गया, है ना, मैं मामी बन गई, मैं चाचा बन गया। क्यों? क्योंकि हमारे और जो डिसेंडेंट्स हैं वो पैदा हो रहे हैं, राइट। और जो लोग हैं वो इस धरती के ऊपर आ रहे हैं, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस तो करते हैं। तो यहां पर reproduction is also characteristic feature. Metabolism, क्या मेरी बॉडी में रिएक्शंस नहीं चल रहा है? बिल्कुल चल रहा है। मैं बोल रहा हूं, मैं चल रहा हूं, मैं आपसे बातें कर रहा हूं, मैं स्क्रीन देख रहा हूं, मैं इस टाइम पर आपको पढ़ा रहा हूं, मेरे दिमाग के अंदर न्यूरल सिग्नल्स जो हैं उनका एक जंजाल पनप रहा है। क्या मेरे अंदर मेटाबॉलिज्म हो रहा है? यस। क्या मैं कॉन्शियस हूं इस टाइम पे? यस। मैं होशो हवास में खड़ा हूं, मैं चीजों को सेंस कर सकता हूं, मैं चीजों को रिस्पॉन्ड दे सकता हूं, रिस्पॉन्स दे सकता हूं, कॉन्शियस हूं मैं। क्या मेरे अंदर सेल है? यस, मेरे अंदर ट्रिलियंस ऑफ सेल्स है। तो क्या ये सारे किसी ना किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर्स नहीं हैं? बिल्कुल हैं। ये सारे के सारे हमारे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं बाय डिफॉल्ट। लेकिन इनमें से डिफाइनिंग फीचर बहुत कम होंगे दोस्त।
डिफाइनिंग फीचर का मतलब एक ऐसा फीचर जो 100% लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो। याद रखना, अगर एक भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसा है जिसमें कोई कैरेक्टर नहीं है, then that wouldn't be the defining feature. जो 100% लिविंग ऑर्गेनिजम्स में हो और 0% नॉन लिविंग में हो। डिफाइनिंग का मतलब आप डिफाइन कर सकते हो ये चीज सिर्फ और सिर्फ लिविंग में हो रही है और सब लिविंग में हो रही है और एक भी नॉन लिविंग में नहीं हो रही, तभी आप उसे डिफाइनिंग बोलोगे। एक एग्जांपल देता हूं, बेहतर तरीके से आप समझ पाओगे चीजों को। रिप्रोडक्शन मान लो, क्या रिप्रोडक्शन सारे ऑर्गेनिजम्स में होती है? नहीं। आप देखोगे कि जो स्टेराइल ह्यूमन कपल्स है, आपने विकी डोनर फिल्म देखी होगी, राइट? कुछ ह्यूमन कपल्स स्टेराइल होते हैं जो बच्चे पैदा नहीं कर सकते, यानी हर लिविंग ऑर्गेनिज्म तो रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा। तो ये क्या हुआ, डिफाइनिंग फीचर हुआ? नहीं। सिमिलरली ग्रोथ, अब आप बोलोगे सर ग्रोथ तो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म करते हैं, चाहे वो यूनिसेलुलर हो, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, मैं मना नहीं कर रहा, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो करता है, लेकिन ग्रोथ के ट्विन कैरेक्टर्स हैं। अगर आपका मास बढ़ रहा है तो भी आप ग्रो करते हुए माने जाओगे। समझ लो एक पहाड़ है, उस पहाड़ के ऊपर अगर स्नोफॉल हो गया, उसके ऊपर बर्फ जम गई, तो क्या उस पहाड़ का मास नहीं बढ़ा? बिल्कुल बढ़ा। तो क्या वो पहाड़ ग्रो नहीं किया ओवरऑल साइज में? बिल्कुल ग्रो किया। तो पहाड़ भी तो ग्रो कर रहा है और वो नॉन लिविंग है, तो ये भी डिफाइनिंग फीचर नहीं हुआ। यानी सारे के सारे ये जो कैरेक्टर्स हैं ये लाइन से कैरेक्टरिस्टिक फीचर जरूर हैं, बट इनमें से कुछ ही डिफाइनिंग फीचर कहलाते हैं। ठीक है, ये दो चीजें मुझे आपको क्लियर करनी थी। फिर हम बात करते हैं हमारे एक बहुत ही होनहार साइंटिस्ट के बारे में जिनका नाम है अर्नेस्ट मेयर साहब। इस यूनिट से पहले उनका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, तो उनके बारे में भी थोड़ी बहुत बातें हम लोग कर लेते हैं। अर्नेस्ट मेयर साहब का जन्म 1904 में हुआ था और 2004 में उनकी डेथ हो गई थी, यानी वो 100 साल जिए थे। और 100 नंबर उनके लिए एक और जगह पर इस्तेमाल किया जाता है। अगर आज तक पूरी दुनिया में जितने भी साइंटिस्ट हुए हैं उनमें से टॉप 100 साइंटिस्ट की लिस्ट बने तो अर्नेस्ट मेयर साहब का नाम आप स्किप नहीं कर सकते। उन्होंने इवोल्यूशनरी बायोलॉजी पर इतना अच्छा काम किया कि उनकी तुलना इस पूरी दुनिया के सबसे बड़े इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट डार्विन साहब से की गई, और इसीलिए अर्नेस्ट मेयर साहब को बुलाया जाता है डार्विन ऑफ ट्वेंटियथ सेंचुरी, 20वीं सदी का डार्विन उन्हें कहा गया। इसके अलावा अर्नेस्ट मेयर साहब को 3 अवार्ड्स भी मिले जिन्हें कहा जाता है ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी, यानी कहा जाता है कि उनके सर पे बायोलॉजी के 3 सबसे बड़े खिताब थे, सबसे बड़े अवार्ड्स थे, जिनसे अर्नेस्ट मेयर साहब को सुसज्जित किया गया था, सम्मानित किया गया था। पहला आपका बाल्जन प्राइज, दूसरा इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी, तीसरा क्रेफोर्ड प्राइज। ये तीनों प्राइज बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनको मैंने एक सीक्वेंस में ही आपको बताया है। सबसे पहले उन्हें बाल्जन प्राइज मिला, फिर इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी और तीसरा क्रेफोर्ड प्राइज।
उनके बारे में एक और पॉइंट यह है कि अर्नेस्ट मेयर साहब को इतनी जो समृद्धि है ये कैसे मिली, इतनी सफलता कैसे मिली? उन्होंने एक कंसेप्ट दिया था, बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज, यानी अलग-अलग साइंटिस्ट आए और उन्होंने बोला यार हम देंगे स्पीसीज की डेफिनेशन। अर्नेस्ट मेयर साहब ने बोला मैं सबसे बेस्ट डेफिनेशन दूंगा और मेरी डेफिनेशन का नाम होगा बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज। उन्होंने क्या कहा कि अगर दो ऑर्गेनिजम्स मिल करके एक बच्चा पैदा कर रहे हैं और वो बच्चा अगर फर्टाइल है, यानी वो बच्चा अगर आगे और बच्चे पैदा कर सकता है, इसका मतलब ये दोनों ऑर्गेनिजम्स जो थे मेल और फीमेल, ये सेम स्पीसीज के थे। अगर ये मेल और फीमेल अलग-अलग स्पीसीज के हुए तो इनका बच्चा कभी भी फर्टाइल नहीं होगा, यानी इनका बच्चा स्टेराइल होगा, इनका बच्चा आगे बच्चे पैदा नहीं कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल लाइगर, आपने लाइगर मूवी देखी होगी, ट्रेलर में लाइगर साहब की मम्मी कहती है कि मेरा बेटा क्रॉस ब्रीड है। लाइगर में L I initial words comes from lion, यानी मेल लायन है, और एंड का G E R comes from tiger के एंड के तीन अल्फाबेट जो कि फीमेल है, यानी मेल लायन और फीमेल टाइगर जो कि अलग-अलग स्पीसीज है, जब इनके बीच में मीटिंग होगी तो लाइगर पैदा होगा, लेकिन लाइगर बच्चे पैदा नहीं कर सकता। सिमिलरली अगर मेल गधा है यानी डोंकी है और फीमेल अगर हॉर्स है, ये दोनों अगर बच्चे पैदा करेंगे तो इनके बच्चे जो है म्यूल होंगे, जो कि आगे बच्चे पैदा नहीं कर सकते, दे आर ऑल्सो स्टेराइल, खच्चर जो है बच्चे पैदा नहीं कर पाएगा। ठीक है, इसीलिए बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज ये कहती है कि अगर मेल और female of same species are mating together then their progeny will be fertile, and if male and female of different but related species mate together their progeny would be sterile. Different species but related, क्योंकि भाई आसपास के तो हो साइज में, आसपास के तो हो रिलेशनशिप में। अब एक गधा जो है उसकी बॉडी और एक घोड़ा जो है उसकी बॉडी कंपैरेटिवली सिमिलर होती है। एक गधे की बॉडी को मैं चूहे की बॉडी से कंपेयर नहीं कर सकता, so they can't mate, right. लेकिन मिलते जुलते जो रिलेटेड स्पीसीज होते हैं वो आपस में मेट कर सकते हैं and ultimately they can produce their progeny, but वो स्टेराइल होगी बाय डिफॉल्ट। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि ऐसे कौन से कैरेक्टर हैं जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को लिविंग बनाते हैं। अब हम अपने आसपास देखें तो करोड़ों लिविंग ऑर्गेनिजम्स हमें दिखाई दे सकते हैं, है ना। तो उनको लिविंग बना कौन रहा है? सबसे पहला कैरेक्टर आता है ग्रोथ। अब ग्रोथ के ट्विन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी ग्रोथ है जो भैया, आप दो चीजें होंगी तब बोलोगे कि कोई ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा है। पहला इंक्रीज इन मास एंड दूसरा आपका increase in number of cells या increase in number of organisms. अगर किसी का मास बढ़ रहा है तो भी कहा जाएगा भाई वो ग्रो कर रहा है, और अगर किसी के नंबर ऑफ सेल्स या नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स बढ़ रहे हैं तो भी कहा जाएगा कि वो ग्रो कर रहा है। For example let's say there is a bacteria, एक बैक्टीरिया है, एक बैक्टीरिया आपका डिवाइड कर गया और दो इसने छोटे छोटे क्या बना लिए, डॉटर बैक्टीरियल सेल बना लिए। तो एक बैक्टीरिया के सेल ने दो सेल बना लिए, तो increase in number of cells हुआ ना, और एक बैक्टीरिया ने दो बैक्टीरिया बना लिया, ऐसा बोल लो, तो increase in number of organisms हुआ। तो ये दोनों चीजें जब होंगी या दोनों में से एक भी होगी तो इसे ग्रोथ कहा जाता है। प्लांट्स में जो ग्रोथ है वो आप देखोगे कि प्लांट्स में जो ग्रोथ है वो आपकी इनफाइनाइट ग्रोथ होती है, है ना। अगर आप देखोगे प्लांट में तो आपको इनफाइनाइट ग्रोथ देखने को मिलेगी, यानी प्लांट एक पर्टिकुलर टाइम के बाद चाहे कम ही बढ़े हाइट में, लेकिन बढ़ेगा जरूर, क्योंकि प्लांट के अंदर कौन से सेल्स होते हैं, मेरिस्टेमेटिक सेल्स होते हैं, और ये मेरिस्टम जो है प्लांट को डिवाइड करती रहती है कंटिन्यूअसली बहुत सालों तक, जब तक प्लांट जिंदा है तब तक। एनिमल्स में अगर आप देखोगे तो growth halts at a particular age, growth halts at a particular age, एक पर्टिकुलर उम्र आने के बाद ग्रोथ जो है वो हॉल्ट हो जाती है, उसके बाद ऑर्गेनिज्म फर्दर ग्रो नहीं कर पाता। ठीक है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में अगर आप देखोगे तो आपके काफी सारे प्रोसेसेस साथ साथ होते हैं, जैसे कि एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया का सेल अगर दो सेल बना रहा है तो क्या आप इसे सेल डिवीजन बोलोगे? बिल्कुल बोलोगे। भाई एक सेल दो सेल बना रहा है, इट इज सेल डिवीजन. क्या आप इसे रिप्रोडक्शन बोलोगे? भाई एक बैक्टीरिया दो बैक्टीरिया बना रहा है, क्या आप इसे रिप्रोडक्शन बोलोगे? बिल्कुल बोलेंगे। और एक सेल दो सेल बना रहा है, increase in number of cells हो रहा है, increase in number of organisms हो रहा है, तो क्या आप इसे ग्रोथ बोलोगे? बिल्कुल बोलोगे। तो आप क्या कह सकते हो, एक पर्टिकुलर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर चाहे सेल डिवीजन हो, चाहे रिप्रोडक्शन हो, चाहे ग्रोथ हो, they are mutually inclusive events. Inclusive events, तीनों चीजें साथ साथ होती हैं। आप चाहे इसे ग्रोथ बोल लो, चाहे रिप्रोडक्शन बोल लो, चाहे कुछ भी बोल लो, तीनों चीजें साथ हो रही हैं, राइट। बट मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में समझ लो मैं हूं और मेरी कोहनी पे चोट लग गई, तो कोहनी पे चोट लग गई तो वहां पे हीलिंग स्टार्ट होगी, मेरे सेल्स डिवाइड करेंगे और नए सेल्स बनेंगे, तो सेल डिवीजन तो हो रहा है, लेकिन क्या इस टाइम पे मैं रिप्रोड्यूस कर रहा हूं? नहीं। यानी सेल डिवीजन और रिप्रोडक्शन एक्सक्लूसिव होते हैं, यानी इंडिपेंडेंट होते हैं। तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म में ये तीनों प्रोसेस इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में all these three processes are interdependent या इंक्लूसिव इवेंट्स। अब अगर आप देखोगे तो यहां पर ग्रोथ जो है it is not a defining feature. Why it is not a defining feature? क्योंकि आपका एक्रीशन से यानी अक्यूमुलेशन ऑफ मैटर से नॉन लिविंग चीजें भी ग्रो कर सकती हैं। फॉर एग्जांपल आपका माउंटेन, आपके माउंटेन के ऊपर बर्फ जम गई तो माउंटेन का मास बढ़ गया, इंक्रीज इन मास, तो यहां पर क्या हो गया दोस्त, आपका ग्रोथ हो गई।
या फिर आपका सैंड ड्यून है, मिट्टी का टीला है, उसके ऊपर और मिट्टी आके जमा हो गई तो क्या हो गया, उसका मास बढ़ गया। आपने गाड़ी पार्क कर दी कहीं पे और उसके ऊपर किसी कौवे ने आके बहुत सारी पॉटी कर दी <laughs> तो अल्टीमेटली क्या हुआ, वहां पर उसका गाड़ी का मास बढ़ गया। अगर एक्यूमुलेशन ऑफ मैटर हो रहा है यानी एक्रीशन हो रही है तो चीजों का मास बढ़ता है, यानी वो ग्रो करते हैं, और अगर वो ग्रो करते हैं देन अल्टीमेटली ग्रोथ अगर नॉन लिविंग में हो रही है तो डिफाइनिंग फीचर तो नहीं है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स तो ये सारे ही हैं। This is about growth. When it comes to reproduction, तो रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? रिप्रोडक्शन का मतलब ये है, री का मतलब अगेन, प्रोडक्शन का मतलब प्रोड्यूस करना, यानी बार बार प्रोजेनीज प्रोड्यूस करना, अपने नए जो जनरेशन है उनको जन्म देना इज रिप्रोडक्शन। अब अलग अलग मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल फंगस जो है इसमें मिलियंस ऑफ असेक्सुअल स्पोर्स पाए जाते हैं, मिलियंस ऑफ असेक्सुअल स्पोर्स पाए जाते हैं। बडिंग अगर आप देखो तो किसके अंदर होती है? बडिंग अगर आप देखो तो ईस्ट के अंदर एक छोटा सा बड पनपता है, हाइड्रा के अंदर एक छोटा सा बड पनपता है जो एक टाइम के बाद पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाता है और ग्रो करने लग पड़ता है। प्लेनेरिया की अगर मैं बात करूं तो प्लेनेरिया में क्या होती है? ट्रू रीजनरेशन। ट्रू रीजनरेशन यानी प्लेनेरिया क्या करता है, अगर इसे आप तीन टुकड़ों में काट दोगे एक प्लेनेरिया को तो तीन नए प्लेनेरिया बन जाएंगे और उसमें रीजनरेशन हो जाएगी। When it comes to fragmentation, तो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म अपने टुकड़े कर लेता है, फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट हो जाता है और हर फ्रेगमेंट नया ऑर्गेनिज्म बनाने की कोशिश करता है। तो यहां पर फ्रेगमेंटेशन में अगर आप देखोगे तो कुछ फंगस के अंदर भी फ्रेगमेंटेशन हो सकती है, F for fragmentation, F for fungus. कुछ फिलामेंटस एल्गी के अंदर भी हो सकती है, फिलामेंटस एल्गी के अंदर भी हो सकती है, एंड आपका प्रोटोनेमा ऑफ मॉसेस के अंदर भी हो सकती है। Protonema of mosses is very important, ये पूछा जाता है, मॉसिजी पे एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो protonema of mosses, filamentous algae and fungus के अंदर फ्रेगमेंटेशन होती है। अगर मैं लिखूं रिप्रोडक्शन के बारे में, क्या ये एक डिफाइनिंग फीचर है? नहीं, it is a non defining feature, it is a non defining feature. भैया ये नॉन डिफाइनिंग फीचर क्यों है? नॉन डिफाइनिंग फीचर इसलिए है क्योंकि कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस नहीं करते, जैसे कि स्टेराइल ह्यूमन कपल्स। अब कोई ह्यूमन है जिसको एबनॉर्मेलिटी है तो वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता। बायोलॉजिकल कंसेप्ट ऑफ स्पीसीज को जो जो डिसोबे करेगा, जैसे म्यूल, लाइगर, ये भी divide, you know, mule, liger, ये भी क्या नहीं कर सकते, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते।
एंड अगर आप देखोगे मक्खियों में जो फीमेल मक्खी होती हैं उनमें सिर्फ रानी मक्खी जो है, क्वीन भी, सिर्फ उसके पास रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल होता है। जो वर्कर भी होती हैं वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती। तो सिर्फ रानी मक्खी रिप्रोड्यूस करती है, वर्कर बीज जो है ये रिप्रोड्यूस नहीं करती। तो ये एक नॉन डिफाइनिंग फीचर हो गया, क्योंकि 100% लिविंग ऑर्गेनिजम्स में अगर रिप्रोडक्शन हो रहा होता तब ये डिफाइनिंग फीचर होता। Now it is non defining feature. Now let's move towards the next thing which is metabolism. Metabolism मतलब हमारी बॉडी के अंदर जो भी रिएक्शन हो रहे हैं उन सब का sum, sum total of all the reactions in our body is called metabolism. चाहे वो तोड़फोड़ वाले रिएक्शन हो यानी कैटाबॉलिज्म हो, चाहे वो जोड़ने वाले रिएक्शन हो यानी एनाबॉलिज्म हो, दोनों के सम को हम लोग क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म कहते हैं। आपकी बॉडी बहुत सारे रिएक्शंस करती है, उन सब रिएक्शंस का सम मेटाबॉलिज्म कहलाएगा, ठीक है। और आप जो है मेटाबॉलिक रिएक्शंस को इन विट्रो देख भी सकते हो। अगर आप यहां पर देखोगे, अगर आप यहां पर देखोगे, let's add a particular element, है ना, केमिस्ट्री से एक टेस्ट ट्यूब उठा लेते हैं भैया चुरा के। ये जो टेस्ट ट्यूब है ये हम उठा लेते हैं और यहां पर बना लेते हैं अपना in vitro reaction. Alright, यहां पर अगर कोई रिएक्शन हो रहा है, इन विट्रो का मतलब होता है outside the body but in similar condition. So अगर आउटसाइड द बॉडी कोई रिएक्शन हो रहा है और सिमिलर रिएक्शन हो रहा है, 100% सेम रिएक्शन हो रहा है, तो क्या ये लिविंग रिएक्शन नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ये एक लिविंग रिएक्शन होता है। बट क्या आप इसे लिविंग थिंग बोल दोगे? नहीं, इसे लिविंग थिंग नहीं बोलोगे। Living reaction but not a living thing. It is a living reaction क्योंकि 100% सेम रिएक्शन है। समझ लो मेरी बॉडी में ग्लूकोज टूट करके पायरुवेट बनाता है, तो यहां भी ग्लूकोज टूट के पायरुवेट ही बनाएगा, बट इसे हम लिविंग ऑर्गेनिज्म थोड़ी घोषित कर देंगे। So it is not a living organism. थोड़ी सी बाइफर्केशन कर लेते हैं जिससे कि बढ़िया तरीके से हमें चीजें समझ में आ सके, राइट, जिससे थोड़ा बहुत ये बीच में आपस में चीजें टकराए ना और एक क्लियर कट बाइफर्केशन हमारे पास आ जाए कि कहां तक कौन सा टॉपिक था, है ना। I hope everything is clear till now. Alright, ये आपका मेटाबॉलिज्म के बारे में हो जाएगा। अब मेटाबॉलिज्म जो है आपका बाय डिफॉल्ट हर ऑर्गेनिज्म के अंदर पाया जाता है। तो क्या मेटाबॉलिज्म एक डिफाइनिंग फीचर हुआ? यस, मेटाबॉलिज्म एक डिफाइनिंग फीचर हुआ। तो यहां पर हम लोग लिख देते हैं metabolism is a defining feature, it is a defining feature. यह हर ऑर्गेनिज्म के अंदर पाया जाता है, चाहे वो कितना भी छोटा या कितना भी बड़ा क्यों ना हो। अब हम बात करते हैं दोस्त अबाउट कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस के दो पार्ट हैं। एक तो आप सेंस कर पा रहे हो कि आसपास क्या चीजें हो रही हैं, यानी आप अपने आसपास के एनवायरमेंटल चेंजेस को देख पा रहे हो, और दूसरा आप रिस्पॉन्ड कर पा रहे हो कि भाई वो चेंजेस जो है उस पर आपका रिएक्शन क्या है, प्रतिक्रिया क्या है। इट इज द बाप फीचर, क्योंकि एनसीईआरटी में क्या लिखा, लिखा हुआ है कि आपका कॉन्शियसनेस जो है it is technically complicated and most obvious feature. यानी आपको कोई पूछे दो अगर फीचर्स में आपको कंपेयर करना है कि बेस्ट फीचर कौन है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, then it would be consciousness. और आप अलग-अलग स्टिमुलस को अपने सेंस ऑर्गन से देख सकते हैं, जज कर सकते हैं। जैसे बायोलॉजिकल स्टिमुलस, कोई ऑर्गेनिज्म आ गया है, फिजिकल स्टिमुलस जैसे हीट है, कोल्ड है, है ना, आपका केमिकल स्टिमुलस, कोई पर्टिकुलर केमिकल आ गया है, तो आप भी, प्लांट भी चीजों के ऊपर प्रतिक्रिया जाहिर कर सकते हैं। ह्यूमंस जो हैं they have a special property of self consciousness, यानी only humans are aware of themselves. यानी अगर आप कॉन्शियसनेस को देखें तो कॉन्शियसनेस जो है वो तो हर ऑर्गेनिज्म में पाई जाएगी, क्योंकि ये तो बाप फीचर है। तो कॉन्शियसनेस जो है it is a defining feature. लेकिन when it comes to self consciousness, ये तो सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन में है, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में नहीं है। So it is a non defining feature, it is a non defining feature. कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सेल्फ कॉन्शियस नहीं होते, ह्यूमंस के अंदर भी, जो कोमा में गए हुए होते हैं, जिनके ऑर्गन्स मशीन से सपोर्ट किए जाते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम बोलते हैं ब्रेन डेड, है ना। ऐसे कोमा पेशेंट्स को हम लोग कहते हैं brain dead, and they can come to normal life जब वो ठीक हो जाए। सेल जो है, presence of cell is also defining feature. बिना सेल के आप जिंदगी कह ही नहीं सकते कि आपके अंदर प्रेजेंट है, because cell is the structural and functional unit of life. नाम में लाइफ आ रहा है भाई, तो यहां पर इससे बड़ा कोई और आपके लिए फीचर हो नहीं सकता। This is about the very first article, what is living. अब बात करते हैं दोस्त बायोडाइवर्सिटी की। अगर आप बायोडाइवर्सिटी को देखें तो बायोडाइवर्सिटी मतलब हमारे आसपास कितने अलग-अलग तरीके के ऑर्गेनिजम्स पाए जा रहे हैं। तो अगर आप अर्थ की बात करें तो धरती पर आज तक 1.7 टू 1.8 मिलियन, यानी अगर थोड़ा सिंपल कर दूं इस चीज को, 17 से 18 लाख अलग-अलग तरीके की जो स्पीसीज हैं ये आइडेंटिफाई हो चुकी हैं। यानी है तो इससे भी ज्यादा, इतनी तो हमने आइडेंटिफाई करके रजिस्टर में लिख ली है, डॉक्यूमेंट कर ली है।
ठीक है, so this is very important. और अगर आप एक पर्टिकुलर एरिया में जा रहे हो, चाहे वो आपका न्यू एरिया हो, अब न्यू एरिया में जाओगे तो नई नई स्पीसीज मिलेंगी ही, और अगर आप ओल्ड एरिया में भी जाओगे तो भी हो सकता है कि आपको उस जगह पर स्पीशिएशन होती हुई दिखाई दे। यानी एक गांव है जिसमें मैं रिसर्च करके गया था पांच साल पहले और मैं दोबारा वापस आया और मैंने रिसर्च करी, तो हो सकता है पांच साल में वहां पे थोड़ी और स्पीसीज आ गई हो या पहले मुझसे कुछ स्पीसीज छूट गई हो। तो चाहे आप नए इलाके की बात कर रहे हो चाहे पुराने इलाके की, नई स्पीसीज मिलने की संभावना हमेशा बढ़ी रहती है। और स्पीसीज की सबसे खास बात क्या है, इनको हम ना लोकल इलाकों में लोकल नामों से बुलाते हैं। जैसे अगर आप कैलोट्रॉपिस की बात करें तो मेरे गांव में उसे हम बुलाते हैं आंकड़ा, राजस्थान में जाओगे बुलाएंगे आक, मध्य प्रदेश में जाओगे बुलाएंगे मदार, लेकिन उसका असली नाम तो कैलोट्रॉपिस है। अमेरिका में जाके ये थोड़ी बोलोगे भैया आंकड़े का पेड़ कहां मिलेगा, नहीं बता पाएंगे। तो लोकल नामों से छुटकारा पाने के लिए हम लोगों ने क्या किया भैया, नामों की स्टैंडर्डाइजेशन की मांग करी कि we need to standardise the name of all organisms, कि कुछ स्टैंडर्ड हो, कुछ रूल्स हो, कुछ प्रोटोकॉल हो जिनसे हर ऑर्गेनिज्म का नाम रखा जाए। तो यहां पर कुछ कमिटीज आई, जैसे ICBN, international code for botanical nomenclature and international code of zoological nomenclature, है ना। बोटेनिकल नॉमेनक्लेचर मतलब यहां पर प्लांट्स के नामकरण की बात हो रही है, तो प्लांट के नाम कौन रखेगा, आईएसबीएन के रूल्स के हिसाब से रखे जाएंगे। जूलॉजिकल यानी एनिमल्स के नाम कौन रखेगा, आईसीजेडएन के हिसाब से रखे जाएंगे, है ना। ये कुछ कमिटीज हैं जो नाम रखने में आपके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस सेट करेंगे। Now the most important thing is कि अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म का नाम रखना है तो उसके लिए कुछ सेट ऑफ रूल्स तो होने चाहिए। तो सेट ऑफ रूल्स आपको कहां से मिलेंगे, यहां से। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, बाय का मतलब दो, नोमियल मतलब नाम, यानी दो नामों का एक कॉम्बिनेशन होगा जो हर ऑर्गेनिज्म के लिए वैलिड होगा। कैरोलस लीनियस साहब ने इस पर्टिकुलर सिस्टम को आगे रखा था। रूल्स क्या है, एग्जाम्पल देखो मेरे भाई, एग्जाम्पल है जैसे मेंजीफेरा इंडिका लिन। मेंजीफेरा में क्या है, यहां पर मेंजीफेरा जो है ये आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, पहला जो नाम का पार्ट है हमेशा जीनस रिप्रेजेंट करता है, दूसरा जो नाम का पार्ट है हमेशा स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है, और तीसरा जो नाम का पार्ट है लिन, यहां पर ये ऑथर का नाम होता है जिसने इस पर्टिकुलर स्पीसीज को यानी मेंजीफेरा इंडिका को खोजा है, उसका नाम छोटे फॉर्मेट में आता है, यानी लीनियस का सिर्फ लिन जो है ये उठा करके हम लोग यहां पर ले आए। अब देखो और पर्टिकुलर रूल्स यहां पर, मेंजीफेरा यानी जीनस जो है इसका पहला जो अल्फाबेट है ये कैपिटल है।
जबकि स्पीसीज का पहला जो अल्फाबेट है ये क्या है आपका? स्मॉल है। ये दोनों जो वर्ड हैं ये क्या है आपके? सेपरेटली अंडरलाइंड हैं, यानी इनको सेपरेटली अंडरलाइन किया गया है, इनको एक लाइन से नहीं जोड़ा गया। Separately underline to show their Latin origin, to show their Latin origin, है ना। अब देखो भैया, यहां पर ये जो वर्ड्स है ना मैंजीफेरा और इंडिका, ये किससे लिए जाएंगे? लैटिन भाषा से लिए जाएंगे। ये जो वर्ड्स हैं derived by Latin language. Latin language क्यों मेरे दोस्त? लैटिन लैंग्वेज से इसीलिए लिए जाएंगे क्योंकि लैटिन लैंग्वेज जो है ये क्या है? एक डेड लैंग्वेज है, ये मरी हुई लैंग्वेज है, यानी इसमें कोई बदलाव अब नहीं होगा। तो इसमें ना कोई वर्ड ऐड होगा ना कोई वर्ड इससे डिलीट होगा। तो आप जैसा लैटिन को आज समझते हैं सौ साल बाद भी वैसा ही समझेंगे। इंग्लिश में बदलाव हो रहे हैं, आप देखोगे प्रोनाउंसिएशन कुछ वर्ड्स की चेंज हो रही है, हर साल पता लगता है कि अरे it's not computer it's computer, right, it's not saloon, हम सलून बोल बोल के बचपन निकाल दिया हमने, पता लगता है इट्स सैलून, है ना, आइडिया नहीं है। प्लम्बर जो है उसमें बी साइलेंट है, इट्स प्लम्बर, हमें पता ही नहीं, हम प्लम्बर प्लम्बर बोल रहे हैं। इंग्लिश के रूल्स चेंज हो जाते हैं भाई बात बात पे। यहां पर इसीलिए एक डेड लैंग्वेज रखी है, ये लैंग्वेज मरी हुई है, तो यहां से आपने जो नाम ले लिया इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। ये जो नाम है अगर आप इनको टाइप करते हैं तो इटैलिक्स में टाइप करेंगे, they should be italicised when type, italicised when typed. ये जो हमारा ऑथर साहब का नाम है एब्रीवेटेड फॉर्मेट में, ये आपका रोमन में रहता है, यानी नॉर्मल इंग्लिश में रहता है, इसको कोई इटैलिसाइज करने की जरूरत नहीं है। ये आपका नॉर्मल जो भी आपका नाम है वही रहेगा। ऐसा नहीं है भैया इसको भी लैटिन से उठा रहे हो, भाई तुम्हारा नाम अगर रखा ही गया है भाई देसी भाषा में तो लैटिन कहां से लेकर के आएंगे, तो लैटिन नहीं लेकर के आएंगे तो भी चलेगा। अब बात करते हैं भैया टेक्सोनॉमी एंड सिस्टमैटिक्स की। टेक्सोनॉमी क्या है? Taxonomy is a branch of biology जिसमें हम चीजों की क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, राइट। तो बेसिस ऑफ टेक्सोनॉमी क्या है? अगर आप स्टैंडर्ड टेक्सोनॉमी की बात करें, अगर आप स्टैंडर्ड टेक्सोनॉमी की बात करें तो इसमें चार चीजें आती हैं सीक्वेंस में, characterisation, characterisation, identification, classification and nomenclature, and nomenclature. सबसे पहले आपने किसी चीज के कैरेक्टर को नोट किया, जैसे समझ लो मुझे कीड़ा मिला धरती पर पड़ा हुआ और मुझे लगा ये बहुत यूनिक और नई स्पीसीज है, तो मैं उस कीड़े के कैरेक्टर देखूंगा, अरे यार इसके तो छह पैर हैं, अरे यार इस पे तो काइटिन का एक्सोस्केलेटन है, अरे यार इसके सर पे तो दो एंटीना है। तो जब मैं कैरेक्टर नोट करता जाऊंगा तो मुझे क्या पता लग जाएगा, आइडेंटिफिकेशन हो जाएगी कि ये है क्या, मुझे पता लग जाएगा कॉकरोच से मिलता जुलता प्राणी है।
मैंने उसको आइडेंटिफाई कर लिया, फिर मैं उसकी क्लासिफिकेशन कर दूंगा। भाई जहां कॉकरोच है क्लासिफिकेशन सिस्टम में वहीं उसे ऐड कर दूंगा, यानी कॉकरोच कहां है? फाइलम आर्थ्रोपोडा में, किंगडम एनिमेलिया में, क्लास इंसेक्टा में, वहीं ऐड कर दूंगा। और नॉमेनक्लेचर एंड में जीनस तक मैं उसे क्लासिफाई कर दूंगा और स्पीसीज का एक नया नाम रख दूंगा। जैसे अगर मैं अपने नाम पे रखना चाहूं, है ना, तो मैं रख दूंगा, जैसे पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना होता है, ऐसे पेरीप्लेनेटा विपिन शर्माना मैं रख दूंगा। भाई हमें क्या है, पिताजी का राज है, रख सकते हैं, अपना नाम तुम अपने हिसाब से रख सकते हो। तो स्टैंडर्ड टेक्सोनॉमी जो है या कन्वेंशनल टेक्सोनॉमी जो है उसके चार बंबू होते हैं जिन पर टेक्सोनॉमी का तंबू टिका हुआ होता है, characterisation, identification, classification and nomenclature. लेकिन आपसे कोई पूछ ले भैया मॉडर्न टेक्सोनॉमी के बंबू कौन से हैं? मॉडर्न टेक्सोनॉमी के बंबू हैं बाहर का स्ट्रक्चर यानी मॉर्फोलॉजी, अंदर का structure that is anatomy plus C D E. Sir C D E क्या है? सी डी ई है मेरे भाई, सी का मतलब सेल कैसा है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, डी का मतलब डेवलपमेंट कैसी होती है, डेवलपमेंटल पैटर्न क्या है, और ई का मतलब इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, भैया इकोलॉजी कैसी है। तो मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी और सी डी ई मिलकर बनाते हैं मॉडर्न टेक्सोनॉमी के पिलर्स, मॉडर्न टेक्सोनॉमी के पिलर्स। ओल्डेस्ट क्लासिफिकेशन कैसी हुई थी? On the basis of use. आप किस चीज को किस पर्टिकुलर काम के लिए यूज कर रहे हो उस बेसिस पर हमने ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई किया। कौन ऑर्गेनिज्म हमें फूड दे रहा है, चाहे वो दूध हो, चाहे वो दही हो, चाहे वो लस्सी हो, चाहे वो खाने का कोई ग्रेन हो, चाहे वो फल हो, फ्रूट हो, उन सबको रख दिया फूड में। कौन हमें पहनने के लिए कपड़ा दे रहा है, चाहे वो कॉटन हो, चाहे वो जूट हो, चाहे वो फ्लेक्स हो, उन सबको रख दिया कपड़े में, क्लोथिंग में। कौन हमें रहने की जगह दे रहा है, तो जो लकड़ियां हैं, जो शेल्टर है, जो हमें मिल रहा है, उसके जो पेड़ हैं उनको हमने शेल्टर में डाल दिया। कौन हमें सिक्योरिटी दे रहा है, डॉग्स को सिक्योरिटी में डाल दिया। कौन हमारी ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहा है, अगर आप घोड़ा गाड़ी चलाते हो तो घोड़े को डाल दिया, अगर आप गधा गाड़ी चलाते हो तो गधे को डाल दिया, अगर आप बैल गाड़ी चलाते हो तो बैल को डाल दिया। बट एक कैटेगरी हमने बनाई depending upon the use. Systematics क्या होता है? अब नाम क्या है सिस्टमैटिक्स, यानी सिस्टमैटिक डिवीजन करनी है चीजों की। एक सिस्टम है जिसके हिसाब से चीजों को categories के अंदर रखना है। तो यहां पर क्या होते हैं, सारे के सारे स्टैंडर्ड टेक्सोनॉमी के यानी कन्वेंशनल टेक्सोनॉमी के पिलर्स होते हैं, प्लस एक नई चीज आती है, प्लस इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। कौन ऑर्गेनिज्म किस ऑर्गेनिज्म से कितना कनेक्टेड है, ये इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप से पता लग जाता है, राइट। तो स्टैंडर्ड टेक्सोनॉमी में क्या क्या आया? Characterisation plus identification plus Classification plus nomenclature plus evolutionary relationship, ये सारी चीजें मिलकर क्या हो गई, सिस्टमैटिक्स हो गई। ये सारी चीजें मिलकर क्या हो गई, सिस्टमैटिक्स हो गई। अब बात करते हैं टैक्सोनॉमिक categories की। जब आप किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को डिवाइड करते हो तो एक स्टेप में डिवाइड नहीं करते। जैसे मैंने आपको बताया था, मेरे को जमीन पे कॉकरोच जैसा कीड़ा पड़ा हुआ मिला, तो सबसे पहले मैं उसको किंगडम में डालूंगा। किंगडम क्या है उसकी, एनिमेलिया, ये एक एनिमल है। फिर मैं उसे डालूंगा फाइलम में, फाइलम क्या है इसकी, आर्थ्रोपोडा है। फिर मैं उसे डालूंगा क्लास में, क्लास क्या है इसकी, इंसेक्टा है। फिर मैं उसे ऑर्डर में डालूंगा, फैमिली में डालूंगा, जीनस में डालूंगा, फिर मैं उसका नाम रखूंगा। जीनस और स्पीसीज क्या है, उसके नाम ही तो हैं भाई। नाम के दो टुकड़े थे, जीनस और स्पीसीज। तो एंड में मैं जो दो चीजें जस्टिफाई करूंगा वो उसका नाम हो जाएंगे बेचारे के, है ना। तो इसीलिए आप जब किसी भी चीज को आइडेंटिफाई करते हो ना, तो हायरार्की ऑफ स्टेप से उसे क्लासिफाई करना होता है। ये जो सारी categories है यहां पर, species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, ये categories जो है ये डिस्टिंक्ट बायोलॉजिकल एंटिटीज हैं, not only morphological aggregate. यानी ऐसा नहीं किसी चीज को ऊपर ऊपर से देखा और कहा कि हाँ भाई अच्छा है तो कीड़े जैसा दिखता है, चलो इंसेक्टा में रख दो ना। इंसेक्टा में भी कहां रखना है वो कैसे पता लगेगा? वो आपको तब पता लगेगा जब आप उसके ऊपर डीप स्टडी करोगे। So they are not only morphological aggregates. ऐसा नहीं है कि सिर्फ मॉर्फोलॉजी देख के कहीं भी फेंक दिया ना, हमें जस्टिफाई करना पड़ेगा कि भाई ये जा कहां रहा है। हमें उसके इंटरनल स्ट्रक्चर को भी देखना है। टेक्सोनॉमी में पढ़ा था ना, मॉडर्न टेक्सोनॉमी के पिलर्स में इंटरनल स्ट्रक्चर भी देख रहे हो, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर भी देख रहे हो, सेल की ऑर्गेनाइजेशन भी देख रहे हो, डेवलपमेंट का पैटर्न भी देख रहे हो, इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन भी देख रहे हो, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी देख रहे हो, तब जाके एक चीज को क्लासिफाई करके सही कैटेगरी में डाल पा रहे हो। तो हलवा नहीं बट रहा है यहां पे कि सिर्फ शक्ल देखी और बोले अरे हाँ सुंदर है भाई, एनिमल किंगडम में फेंक दो। नहीं, you need to prove that and prove on the basis of evidences. हर एक पिलर जो है यहां पर, हर एक pillar, characterization, identification, everything works as a particular proof. हर चीज से होकर आपको गुजरना होगा और इन categories में एक ऑर्गेनिज्म को रखना होगा। अगर आप सिमिलैरिटी मैट्रिक्स देखें, similarities decreases from species to kingdom. जब आप स्पीसीज से किंगडम की तरफ जाओगे तो सिमिलैरिटीज डिक्रीज होंगी ऑर्गेनिजम्स में। क्यों? क्योंकि स्पीसीज का मतलब ही है ऐसे ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप जिनमें फंडामेंटल सिमिलैरिटीज हो। तुम और मैं सेम स्पीसीज के हैं, हम होमोसेपियंस हैं, हमारे अंदर क्या सिमिलैरिटीज हैं? 206 हड्डियां हैं, तुम्हारे अंदर भी 206 मिलेंगी। दो आंखें हैं, तुम्हारे अंदर भी दो आंखें मिलेंगी। ऑर्गन्स की ऑर्गेनाइजेशन एकदम सेम है, आपके अंदर भी सेम मिलेगी, राइट? हमारी फंडामेंटल सिमिलैरिटीज हैं, तो स्पीसीज में तो वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जो एकदम सिमिलर हैं। किंगडम तो बहुत सारी हैं, समझ लो एनिमल किंगडम है, एनिमल किंगडम में तो स्पंज भी आ रहा है जिससे तुम नहाते हो, और तुम भी आ रहे हो जो स्पंज पकड़ के नहा रहा है, तो बहुत डिफरेंस हो गया ना यार।
सो डिफरेंसेस यहां पर सबसे मैक्सिमम होंगे किंगडम में, और सबसे छोटी और सबसे बेसिक जो कैटेगरी है, सबसे स्मॉल एंड सबसे बेसिक जो कैटेगरी है वो है आपकी स्पीसीज। तो इसमें तो आपका क्या होगा, एकदम फंडामेंटल सिमिलैरिटी वाले ऑर्गेनिजम्स आएंगे। अगर दो ऑर्गेनिजम्स हैं और वो दिखने में भी डिफरेंट हैं, इसका मतलब वो अलग अलग स्पीसीज के हैं। स्पीसीज मतलब बहुत कॉमन कैरेक्टर्स होने चाहिए, बहुत कॉमन कैरेक्टर्स, राइट। स्पीसीज जो है इसके बाद आप जीनस की तरफ बढ़ते हो, एक जैसी जो स्पीसीज है वो फिर जीनस में आ जाएंगी, एक और बड़ा ग्रुप है ना। जैसे यहां पर अगर नाम देखो आप, पेंथेरा टिग्रिस, पेंथेरा टिग्रिस में पेंथेरा क्या है, जीनस है, टिग्रिस क्या है, स्पीसीज है। पेंथेरा लियो है ना, टिग्रिस मतलब ये टाइगर की स्पीसीज है, लियो मतलब ये लायन की स्पीसीज है। पेंथेरा पार्डस यानी क्या है, पार्डस, लियोपर्ड से ये वर्ड आ रहा है, पार्ड है ना, लियोपर्ड की ये क्या है, स्पीसीज है। तो ये तीनों जो है इनमें देखो कॉमन जीनस है, तो पेंथेरा जीनस के अंदर ही टिग्रिस भी आ रहा है, लियो भी आ रहा है, पार्डस भी आ रहा है। तो कॉमन जो स्पीसीज है मिलती जुलती वो सेम जीनस में आ सकती है। सिमिलरली कॉमन जो जीनस होंगे वो सेम फैमिली में आएंगे, मिलते जुलते फैमिली सेम ऑर्डर में आएंगे एंड सो ऑन। जैसे अगर आप फैमिली की बात करो तो फैमिली सोलेनेसी जो है, फैमिली सोलेनेसी जो है यानी आलू की जो फैमिली है, इसमें आप ट्रिक क्या याद करोगे, एसपीडी, पावर रेंजर एसपीडी देखते थे ना बचपन में, सोलेनम यानी आलू का जीनस, पेटूनिया एंड दतूरा, ये जो है आपके जीनस सोल, फैमिली सोलेनेसी के अंदर आते हैं। फेलिडी जो है, फेलिडी मतलब क्या है आपका यहां पर कैट की फैमिली, तो कैट एंड पेंथेरा यानी बिल्ली मौसी जो है शेर से रिलेटेड है, कैट एंड पेंथेरा जो जीनस है यानी फेलिस जो जीनस है कैट का, कैट का जीनस फेलिस है, डॉग का कैनिस होता है, तो फेलिस और पेंथेरा फेलिडी में आते हैं, ठीक है। फिर फैमिली से बड़ी होती है ऑर्डर, ऑर्डर में क्या होता है, कॉमन कैरेक्टर्स कम होने लग जाते हैं, तो हम क्या देखते हैं, एग्रीगेट ऑफ कैरेक्टर्स, कि भाई टोटल कैरेक्टर्स देख लो, जिसमें सिमिलैरिटी है उन्हें पास पास रख दो, जिसमें डिसिमिलैरिटी है उन्हें दूर दूर रख दो। तो एग्रीगेट ऑफ कैरेक्टर देखते हो आप, बंच देखते हो, यानी अगर एक ऑर्गेनिज्म में सौ कैरेक्टर है, आप देखते हो यार पचास कैरेक्टर उससे मैच कर रहे हैं और तीस कैरेक्टर दूसरे से मैच कर रहे हैं, यानी पचास कैरेक्टर वाला हमसे ज्यादा क्लोज है, उसमें और हमें ज्यादा सिमिलैरिटी है, तो आप एग्रीगेट देखते हो। जैसे पॉलीमोनियल्स, इसकी ट्रिक क्या है, पीसीएस, आईएएस पीसीएस का एग्जाम होता है ना, तो यहां पर पॉलीमोनियल्स जो है इसमें कौन कौन से आपके फैमिलीज आएंगी, आपकी सोलेनेसी एंड आपकी कन्वलवेसी, कन्वलवेसी है ना। और कार्निवोरा जो है इसमें क्या आएंगे, बोथ डॉग एंड कैट की फैमिली आ जाएंगी। डॉग एंड कैट की फैमिली मतलब डॉग की फैमिली कैनिडी, कैट की फैमिली फेलिडी। फिर क्लास जो है इसमें आप देखोगे मैमलिया, तो यहां पर कार्निवोरा जो है डॉग कैट ये भी मैमल्स होते हैं, और हम जो है ह्यूमन बींग्स हम भी मैमल होते हैं, हम एक कॉमन कैरेक्टर यहां पर पोजेस कर रहे हैं। फाइलम जो है आप देखो कॉर्डेटा, इसमें सारे के सारे ऑर्गेनिज्म आएंगे जिनमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है। कॉर्डेटा वर्ड लिया ही गया है नोटोकॉर्ड से, कॉर्ड से बना कॉर्डेटा। एंड डिवीजन जो वर्ड है, फाइलम यूज किया जाता है एनिमल के लिए, डिवीजन वर्ड यूज किया जाता है आपका प्लांट्स के लिए, ठीक है। और फिर सबसे बड़ी जो कैटेगरी आती है, बिगेस्ट कैटेगरी, ये क्या हो जाती है आपकी? किंगडम हो जाती है। बिगेस्ट कैटेगरी आपकी क्या हो जाती है? किंगडम हो जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं भैया एक पर्टिकुलर टेबल की जो कि आपको दिया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर। कुछ ही चीजें याद करनी है, देखते हैं। मैन जो है इसका बायोलॉजिकल नाम क्या है? होमो सेपियंस, होमो सेपियंस। तो जीनस क्या है भाई? नाम का जो सेकंड पार्ट होता है यही जीनस होता है, तो इसमें क्या डालोगे? सेपियंस डालोगे, है ना। हमारी फैमिली क्या है? होमो से मिलती जुलती फैमिली होगी होमिनिडे, है ना, होमिनिडे हमारी फैमिली है। ऑर्डर क्या होगा दोस्त? हम लोग प्राइमेट हैं तो हमारा ऑर्डर क्या होगा? प्राइमेटा। क्लास क्या है हमारी? हम मैमल हैं तो क्लास होगी हमारी मैमलिया। और फाइलम हमारी क्या होगी? नोटोकॉर्ड है हमारे अंदर, हम लोग क्या होंगे? कॉर्डेटा होंगे। अगर आप बात करते हो एक मधुमक्खी की यानी हाउस फ्लाई की, तो इसका साइंटिफिक नाम क्या होगा? मस्का, जो कि इसका जीन, जीनस है। ओके, तो स्पीसीज होगी ना ये तो, सॉरी यार, है ना, जीनस पूछा है ना, अच्छा होमो, ठीक है। मस्का डोमेस्टिका इसका साइंटिफिक नाम है, मस्का डोमेस्टिका। तो यहां पर जीनस क्या होगा? मस्का, है ना। अब होमिनिडी था यहां पे, तो यहां पे क्या हो जाएगा? मस्किडी, मस्किडी हो जाएगा। प्राइमेटा ऑर्डर था, यहां पे क्या हो जाएगा? डिप्टेरा। सिर्फ ये एक वर्ड याद करना है, डिप्टेरा, बाकी सारा याद हो जाएगा। अब क्लास क्या है यहां पर? इंसेक्ट है, मक्खी, तो इंसेक्टा। और इंसेक्ट किसमें पाए जाते हैं? आर्थ्रोपोडा के अंदर, तो आर्थ्रोपोडा, ठीक है। अब बात करते हैं भैया हमारे अगले टारगेट की, जो कि है मैंगो। अब मैंगो का साइंटिफिक नाम क्या है? मैंजीफेरा इंडिका। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के एग्जांपल में देखा था, मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका। तो यहां पर क्या हो जाएगा जीनस? मैंजीफेरा। ट्रिक क्या है इस पूरे के पूरे हायरार्की को याद करने की? पैड सेमी, मोहम्मद शमी एक क्रिकेटर है, वो पैड पहन के खेल रहे हैं ना, बैटिंग पैड जो आता है। तो पी का मतलब पहला अल्फाबेट जो कि इसकी किंगडम बताएगा, प्लांटे, पी ए डी है ना, P A D S A M यानी मैंजीफेरा एंड आई मानी indica. Pad semi, P for Plantae, फिर यहां पर हो जाएगा आपका ए दैट इज एंजियोस्पर्मे, यानी एंजियोस्पर्म है, ये फ्लावरिंग प्लांट है। डी मतलब आपका डाइकॉट हो जाएगा, एस मतलब आपका सेपिंडेल्स है ना, ए मतलब आपका एनाकार्डियसी फैमिली, और Mangifera indica, P A D S A M I. अगर आप वीट की बात करें तो सुबह खाने में हम लोग वीट खाते हैं, पोहा भी खाते हैं, तो वीट और पोहा को हम लोग रिलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेपेंडेल्स की जगह क्या हो जाएगा? पोएल्स, है ना, पोहा आ गया। और एनाकार्डियसी की जगह क्या हो जाएगा? पोएसी, पोहा आ गया। नाम क्या है आपका वीट का? ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम एस्टिवम। तो ट्रिटिकम एस्टिवम जो है इसमें आपका जीनस क्या हो गया? ट्रिटिकम हो गया, ट्रिटिकम हो गया, है ना। पोएसी पोएल्स, ये आपका डायकॉट की जगह क्या हो जाएगा? मोनोकॉट हो जाएगा। एंड एंजियोस्पर्म तो ये होता ही है, तो एंजियोस्पर्म होगा और प्लांट में पाया जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत आपकी नहीं है। यह आपका टेबल 1.1 है ऑफ एनसीईआरटी। आपको क्या याद रखना है यहां पर? सिर्फ डिप्टेरा याद रखना है। यहां पर आपको एक ट्रिक याद रखनी है, पैड सेमी। अगर आप ये याद कर चुके हो तो आपको नीचे की सारी चीजें याद हो जाएंगी वीट की, आपको सिर्फ पोआ पोआ वर्ड लगाना रहेगा and all the things would be relatable. यह आपको यहां पर देखना है गुरुजी। अब आती है हमारी last slide, that is taxonomical aids. Taxonomy को पढ़ने के बढ़िया बढ़िया उपकरण या टूल्स कौन से हैं उनके बारे में ये स्लाइड हमें बताती है। तो आपको इंफॉर्मेशन को सेव करना है, आपने जो इंफॉर्मेशन पढ़ी उसे सेव भी करना है, आपको जानवरों की रक्षा भी करनी है, पेड़ों की रक्षा भी करनी है और टेक्सोनॉमी भी समझनी है, यानी चीजों की करेक्ट आइडेंटिफिकेशन भी करनी है। उसके लिए कुछ जुगाड़ है हमारे पास, कुछ टूल्स हैं, उन टूल्स को हम बोलते हैं टेक्सोनॉमिक एड्स। जैसे सबसे पहले हर्बेरियम, नाम क्या है? हर्बेरियम, नाम में ही आता है हर्ब, यानी ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स की बात करेंगे हम यहां पर। आप यहां पर प्लांट्स को शीट के फॉर्म में क्या करते हैं? प्रिजर्व करते हैं। शीट के फॉर्म में प्रिजर्व कर रहे हो तो सबसे पहले प्लांट को ड्राई किया, प्रेस किया एंड प्रिजर्व किया। यानी एक प्लांट है उसको आपने हल्का हर्बेशियस प्लांट, बड़े पेड़ को नहीं, ऐसा प्लांट जो आपके एक शीट के ऊपर चिपक जाए, उस लेंथ का हमने एक प्लांट काटा, उसके फ्लावर को अच्छे से फैलाया जिससे उसके फ्लावर को हम ऑब्जर्व कर सके, उसकी स्टेम को अच्छे से फैलाया, लीव्स को अच्छे से फैलाया चौड़ा, और नीचे क्या बिछाया, एक अखबार बिछाया, उसके ऊपर प्लांट रखा, उसके ऊपर एक और अखबार रखा और एक बहुत बड़ा पत्थर रख दिया। तो क्या होगा, इससे प्लांट का वाटर बाहर निकल जाएगा और प्लांट प्रेस हो जाएगा। तो वो ड्राई हुआ धूप में, प्रेस हुआ, और उसके बाद हम उसे एक हर्बेरियम शीट के ऊपर चिपका देंगे। इस प्रकार की एक हर्बेरियम शीट होती है, इस प्रकार की एक हर्बेरियम शीट होती है। इसके ऊपर हम क्या करेंगे, अपने स्पेसिमेन की अच्छे से जांच परख कर देंगे। इसके ऊपर हम बढ़िया तरीके से अपने स्पेसिमेन को चिपका देंगे। और यहां पर नीचे क्या रहेगा, एक बहुत प्यारा सा छोटा सा लेबल रहेगा, एक प्यारा सा छोटा सा लेबल रहेगा। और इस लेबल पर अलग-अलग प्रकार की इंफॉर्मेशन भी हमारे पास रहती है। कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन यहां पर रह सकती है कि आपका जिसने भी ये स्पेसिमेन कलेक्ट किया है उस कलेक्टर का नाम, कहां से कलेक्ट किया है वो प्लेस, किस डेट को कलेक्ट किया है वो डेट, है ना। और इसके अलावा और क्या-क्या चीजें रहती हैं, आपने जो पर्टिकुलर प्लांट कलेक्ट किया है उसकी फैमिली, उसका कॉमन नेम, उसका botanical name and so on, ये सारी चीजें यहां पर मेंशन्ड रहती हैं इस पर्टिकुलर लेबल के ऊपर। जैसे ही आप इस हर्बेरियम शीट को कलेक्ट करते हो, आप इसे एक रिपॉजिटरी में रख देते हो। हर्बेरियम शीट्स के कलेक्शन को हर्बेरियम कहते हैं। वहां बहुत सारी शीट होती हैं जो एक सिस्टम के हिसाब से अरेंज होती हैं। जैसे डिक्शनरी में वर्ड एक सिस्टम से अरेंज है ना अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, ऐसे फैमिली वाइज अरेंज होती हैं आपकी हर्बेरियम शीट्स रिपॉजिटरी के अंदर। बेंथम एंड हुकर साहब ने सिस्टम दिया था जिससे आप हर्बेरियम शीट्स को अरेंज कर पाए, तो कोई भी बॉटनिस्ट है वो आसानी से जाकर अपने काम की हर्बेरियम शीट को निकाल करके देख सकता है। एंड इसे क्विक रेफरल सिस्टम बोलते हैं। जैसे कि हम डिक्शनरी में वर्ड अगर ढूंढते हैं, समझ लो मुझे अगर वर्ड ढूंढना है सक्सेस, तो मैं सबसे पहले एस पे जाऊंगा, मुझे अल्फाबेट का सीक्वेंस पता है, मैं एस पे गया, फिर मुझे S A, S B, S C इनसे वर्ड्स मिलने स्टार्ट हुए, मैं एस यू पे जाऊंगा, फिर मैं एस यू सी पे जाऊंगा एंड मेरे को सक्सेस वर्ड 10 सेकंड में मिल जाएगा। सिमिलरली अगर मैं एक बॉटनिस्ट हूं, मेरे को पता है मेरी हर्बेरियम शीट कहां रखी हुई है, मेरे को 10 सेकंड में मिल जाएगी, इसलिए इसे क्विक रेफरल सिस्टम भी कहा जाता है। When it comes to botanical garden, नाम क्या है? बोटेनिकल गार्डन, यानी यहां पे भी बॉटनी की बात हो रही है, यानी यहां पर भी प्लांट्स की बात हो रही है, यहां पर भी सिर्फ प्लांट्स को क्या किया जाएगा? कंजर्व किया जाएगा। कंजर्व और प्रिजर्व में फर्क है। कंजर्व मतलब आप कंजर्व कर रहे हो एक जिंदा चीज को, और यहां हम प्रिजर्व कर रहे हैं। म्यूजियम में हम प्रिजर्व कर रहे हैं, यानी यहां मरी हुई चीजें हैं। म्यूजियम में तो मरे हुए जानवरों के कंकाल हैं, तो प्रिजर्वेशन है वहां पर। प्रिजर्वेटिव फॉर्मलिन सोल्यूशन में सांप रखे हुए हैं, मछलियां रखी हुई हैं, तो प्रिजर्वेशन है। लेकिन अगर मैं जिंदा प्लांट को बचा रहा हूं, कंजर्वेशन है। अगर मैं जिंदा एनिमल को बचा रहा हूं तो कंजर्वेशन है, राइट। तो यहां मैं प्रिजर्वेशन करता हूं प्लांट्स की, और एक प्लांट जो है उसको मैं अनसेफ जगह से सेफ जगह पे उखाड़ करके लेके आया और उसके पास उसका नाम, उसकी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस, उसकी फैमिली जो है मैंने लिख दी। नॉर्मल नाम, बोटेनिकल नाम और उसकी फैमिली लिख दी। रॉयल बोटेनिकल गार्डन पूरी दुनिया का सबसे बड़ा बोटेनिकल गार्डन है, जो कि क्यू में है, क्यू इंग्लैंड में है, ठीक है। आईबीजी यानी इंडियन बोटेनिकल गार्डन आपका कहां है? हावड़ा में है, वेस्ट बंगाल में है। और एनबीआरआई यानी नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां है आपका? लखनऊ में है, लखनऊ में है। यहां पर आप प्लांट्स को क्या करते हैं? आपका कंजर्व करते हैं, ठीक है। और सिमिलरली एनिमल को कंजर्व करने के लिए आपके पास क्या है? जू है, यानी जूलॉजिकल पार्क है। कोई एनिमल जो जंगल में असुरक्षित था उसको आप वहां से उठा करके लाए गाड़ी में और उसे जू में छोड़ दिया, जहां से उसको नेचुरल एनवायरनमेंट मिले और आप एक एनिमल की एक्टिविटी को भी ट्रैक कर पाओ, उसे खाने में क्या पसंद है, खाने में क्या पसंद नहीं है, कौन सी चीज जो है वो ज्यादा ऑप्ट करता है, उसका सेक्सुअल पैटर्न क्या है, वो पानी पीने कितने बजे जाता है, सारी चीजें जिससे कि हम उसके लिए इंतजामात कर सकें और उसे बेहतर फील करा सकें। Then museum, museum usually आपका प्लांट्स और एनिमल दोनों के लिए होता है। जैसे जूलॉजिकल पार्क सिर्फ एनिमल के लिए है, बोटेनिकल गार्डन प्लांट के लिए, हर्बेरियम प्लांट के लिए, म्यूजियम दोनों के लिए है। कोई छोटा इंसेक्ट अगर आप रखना चाहते हो तो इंसेक्ट बॉक्स बना सकते हो। आप इंसेक्ट को मारिए यानी किल करिए एंड पिनिंग कर दीजिए, यानी आप इंसेक्ट जो है ऐसे प्रिजर्व कर सकते हो। इंसेक्ट को किल करने के बाद उसमें एक छोटी सी पिन आती है बहुत पतली, जो इंसेक्ट के आर पार हो जाती है और पीछे थर्माकोल शीट पर इंसेक्ट अटैच हो जाता है, जिसको आप आगे देख सकते हो। When it comes to large animals, large animals are basically stuffed and preserved. यानी इनमें क्या होता है, इनमें आप ऐसा नहीं है कि हाथी के शरीर को पिन से रोक लोगे, नहीं, वहां आप एक हाथी के स्केलेटल को खड़ा करोगे म्यूजियम में और उसके अंदर स्टफिंग करोगे, क्योंकि उसके ऑर्गन तो सड़ जाएंगे, तो उसके अंदर आप रुई you know और बाकी सारे कपड़े या कुछ और चीजें हैं ना, कागज वगैरह भर के उसके शरीर को एक शेप देते हो, यानी स्टफिंग करते हो। स्केलेटल्स जो हैं वो भी यूजुअली म्यूजियम में पाए जाते हैं। कंकाल भी आपने देखे होंगे डायनासोर के, जो आपके कुछ छोटे मोटे मॉडल भी बने रहते हैं, वो भी आपने देखे होंगे, है ना। तो किसी स्कूल या कॉलेज के आसपास ज्यादा रखा जाता है आपका म्यूजियम। की जो है ये कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर पे बेस्ड है। कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर मतलब यहां दो कैरेक्टर्स होते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, कपलेट। इन कपलेट में से एक तो आपका एक्सेप्ट हो जाता है, एक रिजेक्ट हो जाता है। जो एक्सेप्ट होगा इसे हम कहते हैं लीड, क्योंकि हमें सक्सेस की ओर ले जा रहा है, तो ये लीड करा रहा है हमें। जैसे देखो, आप मुझसे मिलने आए मेरी यूनिवर्सिटी के अंदर, आपको पता होना चाहिए कि मैं किस डिपार्टमेंट का हूं। जैसे I am from department of biochemistry, तो आप लोग यूनिवर्सिटी में ऐसे गधों की तरह नहीं घूम सकते कि भाई सर कहां मिलेंगे। आप बोलोगे कि मुझे विपिन शर्मा से मिलना है, तो सामने वाला आपको बोलेगा कौन सा विपिन शर्मा, बायोटेक्नोलॉजी वाला या बायोकेमिस्ट्री वाला? आप बोलोगे बायोटेक्नोलॉजी, आप बोलोगे बायोकेमिस्ट्री वाला, तो बायोटेक्नोलॉजी रिजेक्ट हो गई, बायोकेमिस्ट्री हमारी लीड है क्योंकि वो आपको करीब ले जा रही है मेरे। फिर आप बायोकेमिस्ट्री में आए, आपने बोले विपिन शर्मा से मिलना है, वो बोले दो विपिन शर्मा है, एक जो एसएसपीज पे काम कर रहा है यानी हीट शॉक प्रोटीन पे काम कर रहा है थीसिस में, एक है जो वो आपका नैनो डॉट्स पे काम कर रहा है, कौन से वाला? तो आप बोलोगे अरे मेरे को ना एचएसपीज वाले से काम है, तो नैनो डॉट रिजेक्ट हो गया, एचएसपीज एक्सेप्ट हो गए और आप मुझ तक पहुंच जाओगे। अरे यार वो वहां लगा हुआ है देखो हीट शॉक प्रोटीन के साथ, वहां मिल जाएगा आपको, आप मेरे करीब आ गए। तो दो ऑप्शंस होते हैं यहां पर, एक एक्सेप्ट हो जाता है, एक रिजेक्ट हो जाता है। जो एक्सेप्ट हो जाता है उसे हम लीड कहते हैं और जो दोनों ऑप्शन हैं इन्हें हम कपलेट कहते हैं। तो इसीलिए की को बोला जाता है it is analytical in nature, क्योंकि आप यहां पर चीजों का एनालिसिस कर पा रहे हो, सही गलत जो है, राइट रॉन्ग, प्रेजेंट एब्सेंट, ऐसी दो चीजों में आप फैसला ले पा रहे हो। तो एक टैक्सा के लिए एक की अवेलेबल रहती है। टैक्सा मतलब जितनी भी categories है इनको आप अलग अलग नाम से बुलाते हो। ये जो categories हैं दोस्तों, ये categories जो हैं इनके अलग अलग नाम हैं। इन categories को आप क्या बुला सकते हो, these categories can be called as groups.
this can be called as taxa, this can be called as rank, this can be called as units. ये सारी चीजें एक ही हैं, चाहे इन्हें कैटेगरी बोल लो, ग्रुप बोल लो, टेक्सा बोल लो, रैंक बोल लो या यूनिट बोल लो, ठीक है। अब देखो फ्लोरा, फ्लोरा का मतलब फ्लावर से रिलेटेड है ये, है ना, यानी प्लांट से रिलेटेड है। एक पर्टिकुलर इलाके में कितना भी बड़ा हो सकता है वो इलाका, पूरे देश की भी बात कर सकते हैं, पूरे राज्य की भी बात कर सकते हैं, अपने गांव की भी बात कर सकता हूं। एक पर्टिकुलर इलाके में जितने भी प्लांट्स हैं सबका नाम, सबकी स्पीसीज, सबकी डिटेल्स फ्लोरा में मुझे मिलेंगी। Flora is related to plants. Manual एक नोटबुक टाइप है। मैनुअल मतलब मेरे आसपास के इलाके में जितने भी ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट हैं, प्लांट्स और एनिमल्स, सबका खाता मुझे मैनुअल में मिलेगा। When it comes to monograph, mono का मतलब होता है वन, तो एक टैक्सॉन की डिटेल मुझे यहां पर मिलेगी। मैं कहता हूं कि भाई मेरे आसपास जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो किस क्लास के हैं। सर आसपास जो ऑर्गेनिज्म वो सिर्फ 50 क्लासेस के हैं, तो उन 50 क्लासेस के लिस्ट। आसपास के जो ऑर्गेनिजम्स हैं, अगर मैं स्पीसीज की बात करूं, मेरे आसपास 3 लाख स्पीसीज मौजूद है, जो कि बहुत बड़ा नंबर है, बट स्टिल फॉर रेफरेंस, तो 3 लाख जो स्पीसीज है उनका अकाउंट मुझे चाहिए, that is in monograph. When it comes to catalogue, catalogue क्या है, एक मैगजीन की तरह है, फीचर मैगजीन होती है ना, जहां पे इस बार दीपिका पादुकोण छपी है, अगले महीने करीना कपूर छपेंगी, उसके अगले महीने कियारा आडवाणी छपेंगी। ऐसे ही कुछ स्पेसिफिक प्लांट्स जो चर्चा के विषय होते हैं वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में यहां पर पाए जाते हैं। चर्चा के विषय मतलब समझ लो कोई ऐसा प्लांट है जो एक्सटिंक्ट हो गया, उसके बारे में कुछ जानकारी, कोई ऐसा प्लांट है जो एक्सटिंक्ट होने वाला है उसके बारे में जानकारी, और अल्फाबेटिकल ऑर्डर में बाकी सारी चीजें भी। जैसे कवर पे तो कियारा आडवाणी है भाई, नीचे भी तो चीजें चल रही है ना, और पीछे मैगजीन में और भी तो काम है। माना कि तुमने देखने के लिए ही खरीदी है, बट आगे भी तो पढ़ोगे ना कुछ ना कुछ, तो मैटर जो है वो भी है वहां पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, और आपका फीचर स्पीसीज तो है ही आपका बढ़िया तरीके से अल्फाबेटिकल ऑर्डर, यहां पर सिंगल टैक्सॉन, यहां सिर्फ प्लांट्स है ना, यहां प्लांट्स प्लस एनिमल्स। ये आपका हो जाता है भैया काम तमाम चैप्टर का। I guess 50 मिनट के अंदर, 40 मिनट के अंदर आपने पूरा चैप्टर समझ लिया होगा। चीजें थोड़ी फास्ट गई हैं, बट रिवीजन लेक्चर में फास्ट ही जाती हैं चीजें। ये सिर्फ आपके रिवीजन के लिए था, रिकैपिचुलेशन के लिए था। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर कवर हुए एंड आई होप आपको समझ में आए होंगे, मजा आया होगा। अगर मजा आया तो फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में धूम मचा दो भाई, जिससे कि मैं अगला लेक्चर लेकर तुम्हारे लिए बहुत जल्दी वापस आ सकूं और बहुत ही बेहतर तरीके से आप लोगों के सामने और भी बहुत सारे Mind Maps पेश कर सकूं। आप लोगों के प्यार के लिए शुक्रिया, आप लोगों ने अभी तक बहुत मुझे सपोर्ट किया है and I always be very obedient with my work, जिससे कि आप लोगों तक मैं हमेशा अच्छा कंटेंट पहुंचाता रहूं। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, lots of love, जय हिंद। मिलता हूं अगले Mind Map के साथ अगले सेशन में। शुक्रिया।